सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दिजिए ताकि आप त्रीट लापर हिंदी की कोई भी नई अपडेट को मिसना कर पाए कई बार हम सफारी में काफी सारे टैब्स ओपन करते हैं जिने मैनुली क्लोस करना अनोइंग होता है और अगर आप भी अपने आईफोन में सफारी टैब्स को मैनुली क्लोस करने से परिशान है सफारी में ओपन मल्टिपल टैब्स को हम एक एक करके क्लोस करते हैं लेकिन अगर आप इन सभी tabs को एक साथ close करना चाहते हैं तो आपको कोई भी एक tab open करना है और नीचे right side में सब सिर्फ corner में दिये गए icon पर press and hold करना है यहां आपको close all 7 tabs को option दिखेगा उस पर tap करना है आपके safari में जितनी भी tabs open होंगी वो number आपको यहां दिख जाएगा और फिर close all 7 tabs पर tap करना है इस पर tap करते ही safari में open सभी tabs close हो जाएंगे एक और option आप use कर सकते हैं उसके लिए आपको settings में जाना है safari select करना है close tabs पर tap करना है यहां by default ही manually select होता है आप इन में से कोई भी option चूज़ कर सकते हैं यह option चूज़ करने से अगर आप safari tabs को close करना भूल भी जाते हैं तो एक दिन, एक वीक या एक मन्त में automatically सभी tabs close हो जाएगी तो आज के वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे like, share और हमारे channel को subscribe करना ना भूले